नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब करें अपने चैनल मास्टर क्रेव को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर चीज़ की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल मास्टर के ऊपर एक और नई अपडेट के साथ में। दोस्तों आज की अपडेट है nps की 25% राशि जो राजस्थान के कार्मिकों ने आहरित की थी उसके ऊपर है दोस्तों। तो चलते हैं, सबसे पहले न्यूज़ देख लेते हैं अपन। दोस्तों न्यूज़ देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ये लाल वाले बटन को नहीं दबाया तो फटाफट से दबा दीजिए ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आप सभी को आपको फटाफट से मिल जाएगी। दोस्तों new pension scheme employees federation of Rajasthan NPS EFR के प्रदेश नेतृत्व ने सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट से राजस्थान के पाँच लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ पैंतालीस एक्स nps कार्मिकों के चालीस हज़ार आठ सौ बारह पॉइंट पंद्रह करोड़ रुपया, इसमें मार्केट रिटर्न राशि शामिल नहीं है, PFRDA, NSDL, CRA, NPS से वापस प्राप्त करने के संबंध में राजस्थान सरकार एवं nps ट्रस्ट के बीच में हुए एग्रीमेंट का अध्ययन कर उनसे राय मांगी है। उनकी, उनसे जो राय मांगी है उस राय के अनुसार राजस्थान सरकार को स्वतंत्र घोषित किया गया है। राजस्थान सरकार को अपने कर्मचारियों के पक्ष में अर्जित राशि को सुरक्षित करने के लिए तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए और पीएफआरडीए के साथ मध्यस्थ कार्रवाई शुरू करनी चाहिए, ये एडवोकेट ने राय दी है। दोस्तों राजस्थान सरकार द्वारा निष्पादित समझौते द्वारा निष्पादित समझौते को पढ़ने के लिए मेरा विचार यह है, एडवोकेट द्वारा जो विचार दिए गए हैं वो दोस्तों ये हैं कि ऐसा प्रतीत होता है कि राजस्थान सरकार द्वारा nps में शामिल होने का निर्णय लेने से पहले राजस्थान सरकार द्वारा कर्मचारियों की कोई सहमति नहीं ली गई थी। यद्यपि समझौता राजस्थान सरकार के दिनांक 28/1/2004 और 2/8/2005 के ज्ञापनों को संदर्भित किया गया था, जिसके आधार पर यह दावा किया गया है कि nps में शामिल होने का निर्णय लिया गया है। अनुबंध में कोई विवरण नहीं था जो वास्तविक सहमति से संबंधित था, कर्मचारियों द्वारा लिया जा रहा है। ऐसा प्रतीत होता है कि राजस्थान सरकार ने बाहरी कारणों से nps में शामिल होने का निर्णय लिया था। ओपीएस की तुलना में nps किस तरह से अधिक फायदेमंद है, इस पर कोई विचार नहीं किया गया, न तो वास्तविक लाभ के संदर्भ में और न ही प्रभावीकारिता के संदर्भ में nps में शामिल होने से पहले राजस्थान सरकार द्वारा कोई विचार किया गया था। राज्य सरकार को nps में शामिल होने की राय बनाने से पहले हितधारकों के साथ कोई परामर्श नहीं किया गया था।
संघीय ढांचे के तहत राज्य सरकार के पास nps में शामिल होने के लिए न तो कोई कानूनी, संवैधानिक या संविदात्मक दायित्व था, क्योंकि उक्त योजना केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई थी। nps में शामिल होने से पहले राजस्थान सरकार के लिए अपने कर्मचारियों का हित सर्वोपरि होना चाहिए था। हालांकि समझौता मध्यस्थता खंड को संदर्भित करता है। उक्त मध्यस्थता तंत्र सरकार के लिए लागू होता है यदि पीएफआरडीए या किसी भी मध्यस्थ के सम, साथ समझौते के कामकाज में कोई विवाद उत्पन्न होता है। मध्यस्थता की सीट दिल्ली है। उक्त खंड व्यक्तिगत ग्राहकों अर्थात कर्मचारियों के लिए अप्रासंगिक है। कर्मचारियों या उनके संबंधित संघों के पास स्वतंत्र रूप से nps योजना से बाहर निकलने का कोई विकल्प नहीं दिया गया है। आगे सूचित किया जाता है कि सरकार अब ओपीएस में वापस आ चुकी है, इसलिए राजस्थान सरकार को पीएफआरडीए के साथ समन्वय करने के लिए सभी प्रयास करने चाहिए ताकि कर्मचारियों के पक्ष में अर्जित राशि का सुरक्षित और सुरक्षित रूप से ध्यान रखा जा सके और ओपीएस के अनुसार विनियमित किया जा सके। किसी भी विवाद की स्थिति में राजस्थान सरकार को तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए और अपने कर्मचारियों के पक्ष में अर्जित राशि को सुरक्षित करने के लिए पीएफआरडीए के साथ मध्यस्थता की कार्रवाई शुरू करनी चाहिए। अंत में पीएफआरडीए के साथ किए गए समझौते में कहीं भी यह नहीं कहा गया है कि राजस्थान सरकार को ओपीएस में वापस जाने से रोक दिया गया है। अपने कर्मचारियों के समग्र लाभ और कल्याण को ध्यान में रखते हुए राजस्थान सरकार अब ओपीएस में वापस आ गई है, जिसका यह जिसका वह संविधान के तहत पूरी तरह से हकदार हैं। राजस्थान सरकार को शीघ्रता से कार्य करना चाहिए और अपने कर्मचारियों के हितों की रक्षा करनी चाहिए। दोस्तों, ये advocate on record Chandrashekhar A Chaklabi, New Delhi, जिन्होंने अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। दोस्तों, अभी तक की ये न्यूज़ है कि NPS विड्रॉल जीपीएफ में जो वापस जमा कराने का ऑर्डर था, 25% राशि जो आपने निकाली है वो जो आपको वापस जमा करानी है, उसके लिए आप कम से कम दो वीक का इंतज़ार करना बेहतर रहेगा। दो वीक बाद क्या पता इस ऑर्डर को निरस्त किया जाए या सरकार द्वारा इस पर कुछ पहल की जाए। तो आप, मैं तो कह रहा हूँ इसमें दो वीक लिखा हुआ है, लेकिन आप तीन वीक तक इंतज़ार कीजिए, क्योंकि वैसे भी जमा कराने की अंतिम तारीख तो 31 दिसंबर 2022 दे रखी है। तो आप थोड़ा इंतज़ार कीजिए ताकि आपके पैसे जो हैं वो सुरक्षित रहें। दोस्तों, आपको जहाँ तक हो सके कर्मचारी जो हैं वो पैसा वापस नहीं जमा कराने के पक्ष में हैं दोस्तों, क्योंकि वो खुद का ही पैसा था जो आपने 25% निकासी की है दोस्तों। तो आप दो वीक या तीन वीक तक का वेट कीजिए जो आदेश आता है उस पर। बाकी दोस्तों, जो भी nps से संबंधित न्यूज़ होगी वो हम सबसे पहले हमारे चैनल पर डाल देंगे। तो दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें और nps जमा कराना कैसे है उसका वीडियो दोस्तों हमने ऑलरेडी हमारे चैनल पर डाल दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो हम उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी देख देंगे और आप हमारे चैनल पर जाकर भी वो वीडियो देख सकते हो। दोस्तों ये जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को जिन्होंने पैसे निकाले हैं उनको जल्द से जल्द ये वीडियो शेयर कीजिए। दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आपके कोई प्रश्न है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नई अपडेट के साथ में।